हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना दोस्त सुनील कुमार, आपके अपने यूट्यूब चैनल हरियाणा कुंजी पर एक बेहतरीन क्लास के साथ। दोस्तों, हम इस क्लास में आपके सामने अप्रैल 2021 के current affair डिस्कस करेंगे। अगर दोस्तों आपको हमारा कंटेंट पसंद आए तो आप please like, share and subscribe कीजिए। तो चलते हैं दोस्त अपने पहले क्वेश्चन के साथ। हमारा पहला क्वेश्चन इस प्रकार है, हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के नए कुलपति कौन बने हैं? दोस्तों, हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जिसकी स्थापना 1970 में हुई थी, उस, तो उसके कार्रवाई जो कुलपति थे डॉक्टर समर सिंह थे, उनको अभी रिप्लेस कर दिया गया है और उनकी जगह नए कुलपति बने हैं बलदेव राज कंबोज, जो कि ऑप्शन रहेगा हमारे पास ए। चलते हैं दोस्त अपने दूसरे क्वेश्चन के साथ। हरियाणा की प्रथम डिजिटल लाइब्रेरी कहाँ पर स्थापित की गई है? दोस्तों क्वेश्चन फिर से रिपीट करता हूं मैं, हरियाणा की प्रथम डिजिटल लाइब्रेरी कहाँ पर स्थापित की गई है? आपके ऑप्शन रहेंगे इस प्रकार, नारनौल, करनाल, हिसार और पानीपत। आपके पास पाँच सेकंड का टाइम है दोस्तों, आप अपना आंसर बता सकते हैं। दोस्तों इसका आंसर रहेगा हमारे पास नार नारनौल, जो कि है महेंद्रगढ़ जिले में, वहां पर हरियाणा की प्रथम डिजिटल लाइब्रेरी स्थापित की गई है। दोस्तों चलते हैं हम अपने तीसरे क्वेश्चन के साथ। हरियाणा का प्रथम आंगनवाड़ी केंद्र कहाँ पर स्थापित किया गया है? दोस्तों इसमें थोड़ा करेक्शन है, इसमें हम करते हैं जो प्रथम डिजिटल आंगनवाड़ी केंद्र है ये, न कि आंगनवाड़ी। पहला आंगनवाड़ी केंद्र तो हमारा हसनपुर सोनीपत में स्थापित किया गया था, लेकिन ये है डिजिटल आंगनवाड़ी केंद्र। जो डिजिटल आंगनवाड़ी केंद्र रहेगा ये हमारे पास ऑप्शन रहेंगे करनाल, हथवाला, बाश, गन्नौर। करनाल हमारा डिस्ट्रिक्ट है, हमको पता ही है। हथवाला रहेगा जींद के अंदर एक गांव है, बाश हिसार के अंदर है और गन्नौर रहेगा सोनीपत में। तो इसका आंसर रहेगा हमारे साथ हथवाला। हथवाला जो कि एक जींद जिले का एक कस्बा है, गांव है। चलते हैं दोस्त अपने अगले क्वेश्चन के साथ। दोस्तों अगला क्वेश्चन रहेगा, हरियाणा राज्य देश में गेहूं उत्पादन में कितना योगदान दे रहा है? जो कि अभी लेटेस्ट रिपोर्ट जो आई है उसके अकॉर्डिंग जो हरियाणा है वो देश के कुल भंडार में स्पेशली गेहूं के अंदर कितना योगदान दे रहा है?
जो इसके ऑप्शन आएंगे हमारे पास आठ परसेंट, नौ परसेंट, दस परसेंट और बारह परसेंट। तो दोस्तों हमारे पास इसका आंसर रहेगा हमारे पास नौ परसेंट, जो कि हरियाणा है वो देश में नौ परसेंट योगदान दे रहा है। अब क्वेश्चन एक और बन सकता है यहाँ पर हमारे साथ कि जो नौ परसेंट योगदान दे रहा है तो हरियाणा का पूरे देश में कौन सा स्थान है राज्यों में? तो राज्यों में रहेगा हमारे पास तीसरा स्थान। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन के साथ। उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम ने हरियाणा में कितनी लाइब्रेरी खोलेगा? जो कि उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम है जिसका हेडक्वार्टर हमारे पास पंचकुला में रहेगा, उन्होंने हरियाणा में अंदर डिजिटल लाइब्रेरी खोलने की पहल की है और वो हरियाणा के अंदर कितनी लाइब्रेरी खोलेगा, ये है हमारा क्वेश्चन। हमारे ऑप्शन आएगा दस, ग्यारह, बारह और तेरह। दोस्तों इसका आंसर रहेगा हमारे पास ग्यारह। जो उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम है इन्होंने ग्यारह लाइब्रेरी खोलने की घोषणा की है जो कि हरियाणा के दस जिलों में स्थापित की जाएगी। हमारा अगला क्वेश्चन रहेगा, हरियाणा सरकार ने हरियाणा को मलेरिया मुक्त करने का लक्ष्य कब तक निर्धारित किया है? इसके अंदर हमारा हरियाणा सरकार जो है हरियाणा को मलेरिया मुक्त करेगा। इंडिया ने भी, भारत ने भी इसको लक्ष्य किया है, लेकिन भारत का लक्ष्य 2025 तक का है, लेकिन हरियाणा ने जो लक्ष्य रखा है वो रखा है सर, ऑप्शन है कि हमारे पास 2022, 2024, 2025 और 2030। तो इन अकॉर्डिंग के अकॉर्डिंग हमारा आंसर रहेगा 2022। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन के साथ। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारे पास, हरियाणा सरकार द्वारा वाटर अथॉरिटी का मुख्य कार्यकारी अधिकारी किसे नियुक्त किया गया है? ये हमारी नियुक्तियों से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो हमारा हरियाणा सरकार की वाटर अथॉरिटी डिपार्टमेंट जो है उसमें एक नई नियुक्ति की गई है। तो उसके ऑप्शन है हमारे पास सतबीर सिंह काद्यान, सुनीता शर्मा, नरेश कुमार, विजय चावड़ा। तो इसका जो आंसर रहेगा हमारे साथ वो रहेगा सतबीर सिंह कायदान। जो सतबीर सिंह कायदान है उनको हरियाणा सरकार द्वारा वाटर अथॉरिटी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी की नियुक्त किया गया है। हमारे पास अगला क्वेश्चन रहेगा, हरियाणा सरकार कब से अपनी नई आबकारी नीति को लागू करेगी? जो नई आबकारी नीति है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमारे आगामी परीक्षा के अंदर आ सकता है। तो जो नई आबकारी नीति है वो हरियाणा सरकार कब से लागू की जाएगी? इसके ऑप्शन रहेंगे बीस मई 2021, एक अप्रैल 2021, एक नवंबर 2021 और पंद्रह अगस्त 2021। तो दोस्तों इसका आंसर रहेगा बीस मई 2021 से। बीस मई 2021 से हरियाणा सरकार अपनी नई आबकारी नीति को लॉन्च कर रही है।
अगला क्वेश्चन रहेगा, हरियाणा में पहला ट्रैफिक ई कार कोर्ट कहाँ पर स्थापित किया जा रहा है? हरियाणा सरकार ने अपना पहला ट्रैफिक ई कोर्ट किस जिले में स्थापित करेगी? हमारा बेसिकली क्वेश्चन ये है। इसके ऑप्शन रहेंगे हमारे पास फरीदाबाद, करनाल, गुरुग्राम और यमुनानगर। दोस्तों इसका आंसर रहेगा हमारे पास फरीदाबाद। फरीदाबाद में हरियाणा अपना पहला ट्रैफिक ई कोर्ट को स्थापित कर रहा है। अगला क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, ये एक अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अप्रैल 2021 तक हरियाणा में कितने गांव व शहर लाल डोरा मुक्त हो गए हैं? अप्रैल 2021 तक की जो कैलकुलेशन है उसके अकॉर्डिंग हरियाणा में कुल कितने गांव और शहर जो है लाल डोरा मुक्त हो चुके हैं? तो इसके ऑप्शन रहेंगे हमारे पास 1308 गांव तीन शहर, 1200 गांव पाँच शहर, 1400 गांव छः शहर और 1000 गांव पाँच शहर। दोस्तों इसका आंसर रहेगा हमारे पास 1308 गांव और तीन शहर। यहाँ से एक क्वेश्चन और बन सकता कि ये जो तीन शहर है वे तीन शहर कौन कौन से हैं? तो इनमें सर इनमें हमारा रहेगा जींद, सोहना और करनाल। ये तीन जो शहर है वो लाल डोरा मुक्त हो चुके हैं। हमारा अगला क्वेश्चन रहेगा, हरियाणा का पहला ओडीएफ प्लस प्लस का खिताब किसे मिला है? ये जो हमारा ओडीएफ प्लस का खिताब मिला था करनाल को, और ये हमारा पहला कस्बा है बेसिकली जिसके ओडीएफ प्लस प्लस का खिताब मिला है। इसके ऑप्शन है कि हमारे पास गन्नौर, घरौंडा, मानेसर और नारनौल। तो दोस्तों इसका आंसर जो रहेगा हमारे साथ घरौंडा हमारा पहला ऐसा कस्बा है जिसे ओडीएफ प्लस प्लस का खिताब मिला है। चलते हैं दोस्त अपने अगले क्वेश्चन के साथ। अंत्योदय सरल पोर्टल पर हरियाणा में प्रथम जिला कौन सा है? अंत्योदय सरल पोर्टल जो कि हमारे पास उसके अंदर जो हरियाणा का जो पहला जो जिला आया है उसकी गणना के अनुसार वो हर हमारा पास ऑप्शन है फरीदाबाद, फतेहाबाद, रेवाड़ी और गुड़गांव। दोस्तों इसके अंदर हमारे पास आंसर रहेगा फतेहाबाद। फतेहाबाद अंत्योदय सरल पोर्टल पर हरियाणा में प्रथम जिला है। चलते हैं दोस्त अगले क्वेश्चन के साथ। ये एक बेहतरीन क्वेश्चन आया है, हरियाणा में बुलेट प्रूफ जैकेट का पहला प्लांट कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? बुलेट प्रूफ जैकेट का पहला प्लांट हरियाणा में कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? इसके ऑप्शन रहेंगे रोहतक, करनाल, पानीपत और जींद। इसका आंसर रहेगा हमारे पास रोहतक। रोहतक में हरियाणा का पहला बुलेट प्रूफ जैकेट का पहला प्लांट स्थापित किया जाएगा। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन के साथ।
एशियन कुश्ती चैंपियनशिप में सरिता मोर ने कौन सा पदक जीता है? एशियन कुश्ती चैंपियनशिप में ये हमारी दो लड़कियां ने बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए दोनों ने गोल्ड मेडल जीता है। उनमें से एक का नाम है सरिता मोर और दूसरे का नाम है हमारे पास अंशु मलिक। सरिता मोर जो कि सोनीपत जिले से है और अंशु मलिक जो कि है जींद जिले से है। तो दोस्तों हमारे पास इसका आंसर रहेगा गोल्ड मेडल। गोल्ड मेडल जीता इन्होंने एशियन कुश्ती चैंपियनशिप के अंदर। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन, एक और बेहतरीन क्वेश्चन के साथ। डाइकी एक्सेस इंडिया के सहयोग से हरियाणा के किस जिले में 10 L E D S T P plant स्थापित किया जाएगा? जो डाइकी है एक जापानीज कंपनी है, उन्होंने हरियाणा में एक 10 L E D S T P plant की स्थापना की घोषणा की है। इसके अंदर जो ऑप्शन रहेंगे हमारे पास फतेहाबाद, जींद, करनाल, गुरुग्राम। तो दोस्तों इसका आंसर रहेगा हमारे पास फतेहाबाद। जो डाइकी एक्सेस इंडिया है उन्होंने हरियाणा के फतेहाबाद जिले में एक 10 L E D S T P plant स्थापित किया करेगी। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारे पास, ये जो क्वेश्चन है ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन तो पक्का ही आएगा क्योंकि हरियाणा के अंदर खेलों से रिलेटेड, कृषि से रिलेटेड तो बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं आगामी परीक्षाओं में। तो इसका रहेगा खेलो इंडिया यूथ गेम का आयोजन हरियाणा में कब से कब तक होगा। जो खेलो इंडिया यूथ गेम है ये हमारे पास चौथे हैं, जो इससे पहले हमारे पास महाराष्ट्र में हुआ, महाराष्ट्र में हुआ था, वहाँ पे हरियाणा सेकंड आया था। और ये हमारे पास चौथा एशियन, चौथा खेलो इंडिया यूथ गेम्स है जिसका आयोजन हमारे ऑप्शन के अकॉर्डिंग रहेगा 5 दिसंबर से 15 दिसंबर, 5 नवंबर से 25 नवंबर, 21 नवंबर से 5 दिसंबर और 15 नवंबर से 5 दिसंबर 2021 से। तो दोस्तों इसका आंसर रहेगा हमारे पास 21 नवंबर 2021 से 5 दिसंबर 2021, ऑप्शन सी। जो पाँच नवंबर पाँच दिसंबर 2021 तक इसका आयोजन हमारे हरियाणा के पाँच जिल, पाँच जिलों में किया जाएगा। उनमें से कौन कौन से रहेंगे? पंचकुला, अंबाला, कुरुक्षेत्र और हमारे पास दिल्ली, यहाँ पर इनका आयोजन किया जाएगा। जल शक्ति अभियान के तहत देश के 10 शहरों में हरियाणा का एकमात्र कौन सा जिला शामिल किया गया है? इसमें जल शक्ति जो अभियान है इसके अंदर देश के विभिन्न शहरों को शामिल किया गया है। तो 10 शहरों में से सिर्फ हरियाणा का सिर्फ पूरे देश में एकमात्र जिला शामिल किया गया है।
शामिल किया गया है, उनमें से ऑप्शन रहेगा हमारे पास गुरुग्राम, फरीदाबाद, रोहतक और पानीपत। जल शक्ति अभियान के तहत दस शहरों में से हरियाणा का एकमात्र जिला जो कि शामिल हुआ वो है हमारे पास रोहतक। रोहतक जो जिला है वो जल शक्ति अभियान के तहत पूरे देश के दस शहरों में शामिल किया गया है। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन के साथ। हरियाणा के किस जिले को ग्रीन चैंपियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? ग्रीन चैंपियन अवार्ड हरियाणा के एक जिले को मिला है, तो किस जिले को मिला है देखते हैं। ऑप्शन है हमारे पास गुरुग्राम, पानीपत, कुरुक्षेत्र और पंचकुला। जो ग्रीन चैंपियन अवार्ड है हरियाणा के कुरुक्षेत्र कुरुक्षेत्र जिले को मिला है। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन के साथ। हरियाणा की किस ग्राम पंचायत को दीनदयाल उपाध्याय बाल हितैषी ग्राम पंचायत का अवार्ड मिला है? हाल ही में अप्रैल महीने में हरियाणा की बहुत सी ग्राम पंचायतों को कुछ अवार्ड मिले हैं जो कि इम्पोर्टेंट है, वो हमें याद रखने हैं। जो हरियाणा की ग्राम पंचायत ये जो अवार्ड है ये है दीनदयाल उपाध्याय बाल हितैषी ग्राम पंचायत अवार्ड। ऑप्शन रहेगा हमारे पास काहनौर, सांपला, गन्नौर और घरौंडा। तो इनमें से हमारे पास आंसर रहेगा हमारे पास काहनौर। काहनौर जो गांव है उसको जो दीनदयाल उपाध्याय बाल हितैषी ग्राम पंचायत का अवार्ड मिला है। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन के साथ। ये भी एक बेहतरीन क्वेश्चन है। हरियाणा की पहली या एकमात्र महिला जादूगर कौन है जिसे आईबीएम ने अपने साथ काम करने का मौका दिया है? दोस्तों हमारे पास ऑप्शन रहेंगे कायजा क्वीन, बेगम ठाकुर, सुनीता ठाकुर, सुभावी आर्य। इसका आंसर रहेगा हमारे पास कायजा क्वीन। कायजा क्वीन हरियाणा की पहली या एकमात्र महिला जादूगर है जिसे आईबीएम ने अपने साथ काम करने का मौका दिया है। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन के साथ। नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव सभा पुरस्कार हरियाणा की किस ग्राम पंचायत को दिया गया है? नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव सभा पुरस्कार हरियाणा की किस ग्राम पंचायत को दिया गया है? आपके ऑप्शन रहेंगे बधाना, बधाना नहीं बढ़ाना है, इक्कस, भगवानपुरा और टोकश। इसका आंसर रहेगा हमारे पास बढ़ाना। बधाना जो ग्राम पंचायत है ये रहेगी हमारे पास जींद जिले में। जींद जिले में जो पंचायत है इसको नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन के साथ।
हरियाणा के किस जिले में national institute of fashion technology बनाया जा रहा है? ये भी बेहतरीन क्वेश्चन है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आगामी परीक्षा के लिए। क्वेश्चन एक बार दोबारा रिपीट करता हूँ, हरियाणा के किस जिले में national institute of fashion technology संस्थान बनाया जा रहा है? ऑप्शन रहेंगे हमारे पास पानीपत, रेवाड़ी, पंचकूला, गुरुग्राम। इसका आंसर रहेगा हमारे पास पंचकूला। पंचकूला में हरियाणा का पहला national institute of fashion technology संस्थान बनाया जा रहा है। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन के साथ। हरियाणा में कहाँ पर राज्य ऑक्सीजन नियंत्रण कक्ष स्थापित किया जा रहा है? जैसा कि कोरोना काल में ऑक्सीजन की बड़ी किल्लत हुई है पिछले कुछ दिनों में, तो ये क्वेश्चन थोड़ा इम्पोर्टेंट है कि राज्य में जो ऑक्सीजन का जो नियंत्रण कक्ष बनाया गया है वो हरियाणा के कहाँ पर स्थापित किया गया है? ऑप्शन रहेगा हमारे पास पंचकुला, चंडीगढ़, करनाल और रोहतक। तो जो दोस्तों इसका आंसर रहेगा हमारे पास चंडीगढ़। चंडीगढ़ के अंदर हमारे पास राज्य ऑक्सीजन नियंत्रण कक्ष स्थापित किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन रहेगा, ग्राम पंचायत विकास योजना पुरस्कार हरियाणा के किस जिले की ग्राम पंचायत को दिया गया है? जैसा कि मैंने पहले भी एक या दो क्वेश्चन पहले करवा चुका हूँ, हमारे पास बढ़ाना ग्राम पंचायत को अवार्ड मिला है और ये ग्राम पंचायत विकास पुरस्कार है, ये भी एक पंचायत को मिला है। वो पंचायत आपके ऑप्शन में दिए गए हैं, गुरुग्राम के मिर्जापुर, हिसार की टोकस, भिवानी की तोशाम और सोनीपत की गन्नौर। जो इसका आंसर रहेगा दोस्तों गुरुग्राम की मिर्जापुर। गुरुग्राम की मिर्जापुर जो पंच ग्राम पंचायत है उसको ग्राम पंचायत विकास योजना पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन के साथ। हरियाणा के किस जिले के पैरा एथलेटिक्स अनिल काद्यान ने स्वर्ण पदक जीता है? जो पैरा एथलेटिक्स प्लेयर हमारे हरियाणा के अनिल काद्यान, उन्होंने स्वर्ण पदक जीता हाल ही में, तो उनका संबंध हरियाणा के किस जिले में है? हरियाणा एचएससी जो है वो इसी टाइप के क्वेश्चन पूछती है, न वो ज़्यादातर खिलाड़ियों के डिस्ट्रिक्ट से पूछती है। तो ऑप्शन है हमारे पास करनाल, झज्जर, सोनीपत, पानीपत। जो अनिल काद्यान है इन्होंने पैरा एथलेटिक्स में स्वर्ण पदक जीता, वो हरियाणा के झज्जर से संबंधित है, झज्जर। अगला क्वेश्चन रहेगा, दीनदयाल उपाध्याय पंचायत पुरस्कार हरियाणा की कितनी पंचायत समितियों को दिया गया है? एक और पंचायत समिति को जो अवार्ड मिला है इसमें हरियाणा की कितनी समितियों को मिला है? ऑप्शन रहेंगे दो, तीन, चार, पाँच। तो दीनदयाल उपाध्याय पंचायत पुरस्कार हरियाणा की दो पंचायत समितियों को मिला है। इसके अंदर दो पंचायत रहेगी हमारे पास, दो पंचायत रहेगी हमारे पास, घरों जो पटौदी है और एक है सिवन। सिवन जो कैथल में है, पटौदी गुरुग्राम में है। अगला क्वेश्चन रहेगा, हरियाणा राज्य महिला एवं बाल विकास विभाग की महानिदेशक किसे बनाया गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट नियुक्ति है जो कि है हरियाणा राज्य बाल विकास जो महानिदेशक जो बनाया गया है, हरियाणा राज्य महिला बाल विकास विभाग की महानिदेशक। ऑप्शन रहेंगे हमारे पास आसिमा बराड़, मनदीप कौर, सुनीत मिश्रा, किसनी आनंद अरोड़ा। तो दोस्तों इसका आंसर रहेगा हमारे पास आसिमा बराड़। आसिमा बराड़ को जो हरियाणा राज्य महिला एवं बाल विकास विभाग की महानिदेशक बनाया गया है। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन के साथ। हरियाणा राज्य कल्याण परिषद का महासचिव किसे बनाया गया है? ये भी एक बेहतरीन नियुक्ति है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हरियाणा राज्य बाल कल्याण परिषद का महासचिव बनाया गया है विजेंद्र कुमार, अर्जुन कपूर, मनोज कुमार और प्रवीण अत्री। दोस्तों इसका आंसर रहेगा हमारे पास जो प्रवीण जो अत्री है उनको हरियाणा राज्य कल, बाल कल्याण परिषद का महासचिव बनाया है। चलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ। हरियाणा अनुसूचित जाति व पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के महानिदेशक किसे बनाया गया है? हरियाणा अनुसूचित जाति व पिछड़ा कल्याण विभाग के महानिदेशक किसे बनाया है? ऑप्शन है हमारे पास मनदीप कौर, संदीप कुमार, नीरज कुमार, रीना सिंह। इसका जो आंसर रहेगा हमारे पास मनदीप कौर। मनदीप कौर है को हरियाणा अनुसूचित जाति व पिछड़ा कल्याण विभाग के महानिदेशक बनाया गया है। चलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ। एक और नियुक्ति, हरियाणा कृषि विभाग किसान कल्याण विभाग का ओएसडी किसे नियुक्त किया गया है? हरियाणा कृषि विभाग का जो ओएसडी है वो किसे नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शन रहेंगे हमारे पास doctor Manoj Kumar, doctor Sumit Mishra, doctor Sandeep Kadian और विजेंद्र सिंह। जो इसका आंसर रहेगा वो रहेगा हमारे पास डॉक्टर सुमित मिश्रा। डॉक्टर सुमित मिश्रा को जो है हरियाणा कृषि विभाग का ओएसडी नियुक्त किया है। चलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ। हरियाणा में खेल विभाग का डिप्टी डायरेक्टर किसे नियुक्त किया गया है? ये भी एक नियुक्ति है। खेलों में हरियाणा का पहले ही बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं एचएससी द्वारा, तो इसके जो ऑप्शन रहेंगे मनोज कुमार, अमित सिहाग, विजेंद्र सिंह, राम सिंह। जो इसका आंसर रहेगा हमारे पास मनोज कुमार। मनोज कुमार को जो है हरियाणा खेल विभाग के डिप्टी डायरेक्टर नियुक्त किया गया है।
चलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ। हरियाणा राज्य निर्वाचन आयुक्त किसे बनाया गया है? जो हरियाणा का राज्य है निर्वाचन आयुक्त, उसे किसे नियुक्त किया गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी न किसी आगामी एग्जाम में जरूर आएगा। इसके ऑप्शन रहेंगे हमारे पास केसनी आनंद अरोड़ा, धनपत सिंह, हरदीप सिंह और वीना मलिक। जो इसका जो आंसर रहेगा हमारे पास धनपत सिंह। धनपत सिंह जो है उसको हरियाणा राज्य निर्वाचन आयुक्त नियुक्त किया गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हरियाणा में स्वास्थ्य विभाग का महानिदेशक किसे बनाया गया है? हरियाणा एक और नियुक्ति है। नियुक्तियों को दोस्तों मैंने अपने अकॉर्डिंग एक साथ ही रखा ताकि याद करने में किसी को कोई दिक्कत ना रहे, ठीक है। जो इसके ऑप्शन है हमारे पास मनप्रीत कौर, वीना सिंह, हरदीप कौर, आसिमा बराड़। जो हरियाणा स्वास्थ्य विभाग का जो महानिदेशक है वो बनाया गया हमारे पास वीना सिंह। वीना सिंह जो है इनको हमारे पास हरियाणा स्वास्थ्य विभाग का महानिदेशक बनाया गया है। चलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ। हरियाणा जल संसाधन प्राधिकरण के पहले अध्यक्ष कौन बने हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हरियाणा जल संसाधन प्राधिकरण के पहले अध्यक्ष, पहली नियुक्ति जहाँ पे भी आती है वो हमेशा इंपॉर्टेंट ही रहता है। तो इसके पहले अध्यक्ष जो बनाए गए हैं, ऑप्शन है कि हमारे पास केसनी आनंद अरोड़ा, विजेंद्र सिंह, हरदीप सिंह, मंजीत कौर। जो इसका आंसर रहेगा हमारे पास वो रहेगा केसनी आनंद अरोड़ा। केसनी आनंद अरोड़ा हरियाणा की पहले सचिव भी रह चुकी है, मुख्य सचिव। उसके बाद में इनको अब नई नियुक्ति दी गई है, नई जिम्मेवारी दी गई है। चलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा हमारे पास। ऑक्सीजन नियंत्रण कक्ष का नोडल अधिकारी हरियाणा में किसे नियुक्त किया गया है? ऑक्सीजन नियंत्रण कक्ष जो कि हाल ही में ऑक्सीजन की किल्लत हुई थी हरियाणा के अंदर या पूरे भारत में ही हुई थी कोरोना काल में, तो उसका जो नोडल अधिकारी है नियुक्त की नियुक्त किया गया है, उसका जो स्थापना है ये नियंत्रण कक्ष की वो हमारे चंडीगढ़ में की गई, जैसा कि हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। तो उसका जो नोडल अधिकारी वो बनाया गया हमारे पास विजेंद्र कुमार को। विजेंद्र कुमार को हरियाणा ऑक्सीजन नियंत्रण कक्ष का नोडल अधिकारी नियुक्त किया गया है। चलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारे पास, हरियाणा कृषि विपणन बोर्ड के नए प्रशासक कौन नियुक्त किए गए हैं? हरियाणा कृषि विपणन बोर्ड के जो प्रशासक है, ऑप्शन रहेंगे हमारे पास हरदीप सिंह, वीना मलिक, विजेंद्र सिंह, असीमा बराड़। जो इसका आंसर रहेगा हमारे पास हरदीप सिंह। हरदीप सिंह इस इसके अलावा हरियाणा किसान कल्याण प्राधिकरण के महानिदेशक भी है। इसके अलावा हरियाणा भूमि सुधार निगम के कार्यकारी अधिकारी भी है। तो हरदीप सिंह को एक संयुक्त कह सकते हैं हम इसको जिम्मेवारी दी गई है दो तीन डिपार्टमेंट की।
दोस्तों, ये था हमारे पास अप्रैल महीने के कुछ important current affair. आशा करता हूँ कि आपके लिए थोड़े बहुत बेनिफिट रहेगा। इस इसी तरह से हम आपको आपको अपने चैनल पर current affair हरियाणा जी के और जो भी हरियाणा के एचएससी से रिलेटेड जो भी कंटेंट है वो प्रोवाइड करवाते रहेंगे। आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये क्लास पसंद आई होगी। आप प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें आपके अपने चैनल हरियाणा कुंजी को। मिलते हैं आपको अगली क्लास में। धन्यवाद दोस्तों।